Hello friends, welcome to my channel. कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के लिए यूपी के फेमस निमोना को स्टोर करके साल भर तक के लिए स्टोर करके रखने की रेसिपी लेकर आई हूँ, क्योंकि यूपी में निमोना ठंडियों में बहुत ज़्यादा खाया जाता है। तो जब मटर का सीज़न नहीं होता है तो फ्रोज़न वाली मटर का निमोना उतना अच्छा नहीं बनता है, तो उसके लिए आप इस निमोने को स्टोर करके एक साल तक के लिए रख सकते हैं और जब भी आपका मन करे आप इसे उसी निमोने जैसे अभी मटर फ्रेश मटर का निमोना बनता है उसी तरीके से इसे बना सकते हैं। तो निमोना सुखाने के लिए मैंने यहाँ पर एक किलो मटर को छील कर ले लिया है, आप देख सकते हैं।
हैं।
और निमोना हम दो तरीके से बनाकर स्टोर कर सकते हैं। एक तो आप इसे सिल पर पीस सकते हैं अगर आपके पास सिलबट्टा है, नहीं है तो आप इसे मिक्सर में भी ग्राइंड कर सकते हैं। मैं दोनों तरीके आपके साथ शेयर करूंगी। तो सबसे पहले मैं आपको दिखाऊंगी कि आप इसे सिल पर किस तरीके से पीसना है आपको मटर को। तो ये देखिए, मैंने इसे धुल कर लिया है। ये देखिए, इतने मटर को इस तरीके से सिल पर रख लेंगे और उसके बाद फिर बिल्कुल हल्के हाथों से मटर को पीसना है, मतलब बिल्कुल महीन पेस्ट आपको इसका नहीं बनाना है, बस बिल्कुल हल्के हाथों से इस तरीके से ये देखिए आगे बढ़ाते हुए मटर को पीस लेना है। मतलब मटर में ज़्यादा से ज़्यादा तीन से चार टुकड़े होने चाहिए, इससे ज़्यादा नहीं होने चाहिए। तो ये देखिए, मैं इस तरीके से इसे पीस लूँगी। ये देख सकते हैं आप, मटर को बिल्कुल कोर्सली हम पीस रहे हैं, बिल्कुल भी महीन पेस्ट इसका नहीं बना रहे हैं। तो ये देखिए, मैं अभी आपको दिखाती हूँ। ये देखिए, इस तरीके से मैंने मटर को, ये देखिए, बस ज़्यादा से ज़्यादा तीन पार्ट हुए हैं मटर के, तीन या चार। तो इसी तरीके से आधी मटर को मैं सिल पर पीस लूँगी और आधी मटर मैं अभी आपको दिखाऊंगी कि आप उसे मिक्सर में भी ग्राइंड कर सकते हैं। तो यहाँ पर ये देखिए, आधी मटर मैंने इस तरीके से पीस ली है। तो ये देखिए, अब हम इसे एक थाली में निकाल लेंगे और इसे फैला देंगे। ये देखिए, मटर इस तरीके से पीसी है, आप देख सकते हैं, और इसे हम फैलाकर अलग रख देंगे। और अब जो आधी मटर बची हुई है उसे मैं आपको बताती हूँ कि उसे हम कैसे पीसेंगे। तो एक ले लेंगे हम मिक्सर का जार और इसमें डाल देंगे मटर और इसे हम पल्स मोड पर पीसेंगे, मतलब एक बार मिक्सर को मीडियम या लो उस पर चलाएंगे और फिर तुरंत ही हम बंद कर देंगे। देखिए, मैं दिखाती हूँ अभी आपको। ये देखिए, बिल्कुल लो पर मैंने इसे मुश्किल से बीस सेकंड के लिए चलाया, फिर तुरंत बंद कर दिया। और उसके बाद वो जो खोल कर हम मिक्स जार को जो नीचे वाली मटर है उन्हें ऊपर कर लेंगे और जो ऊपर वाली मटर है उन्हें नीचे कर देंगे। इस तरीके से स्पून से हिला देंगे। फिर हम उसी तरीके से लो या मीडियम पर चलाएंगे और तुरंत बंद करेंगे। इसी तरीके से हम तीन से चार बार मिक्सर को चलाएंगे लो मीडियम पर और फिर खोल खो, जार को खोलकर उसे ऊपर नीचे घुमा देंगे इस तरीके से स्पून की हेल्प से।
और इसी
तो मटर अच्छे से पिस जाएगी, मतलब बिल्कुल भी पेस्ट नहीं बनेगा जैसा हम चाह रहे हैं, दरदरा सा। ये देख सकते हैं, इसी तरीके से होगा। और अब हम इसे निकाल कर थाली पर इस तरीके से फैला देंगे। तो जो मैंने सिल पर मटर पीसी थी उसे मैं अलग फैला रही हूँ और जो मिक्सर में पीसी थी उसे अलग फैला रही हूँ। तो देखिए, ये जो हमने सिल पर पीस के तैयार की थी वो वाली मटर है और जो जार में पीसी थी वो देखिए ये वाली मटर है। इसे भी हम फैला देंगे। ये थोड़ा सा मतलब सिल पर आप जब करते हैं तो थोड़ा ज़्यादा दरदरी सी होती है, दो ही तीन पार्ट हो पाते हैं मटर के, और जब उसके जार में कर देते हैं तो थोड़ा सा महीन हो जाता है, लेकिन इससे कोई दिक्कत नहीं है। इसे हम अच्छे से दो से तीन दिन तक अच्छे से धूप में सुखा लेंगे। दो तीन दिन लग जाते हैं इसे धूप में सूखने में। तो अभी ले जाकर इसे तेज़ धूप में हम रख देंगे, किसी कपड़े से ढक कर रखेंगे जिससे कि इसमें धूल वगैरह ना पड़े। और ये देखिए एक दिन धूप रखने के बाद ये शाम वाल शाम को मैं आपको दिखा रही हूँ। तो ये देखिए दोनों मटर सूख चुकी हैं, देख सकते हैं आप। तो अब हम मैं इन दोनों को एक में ही कर दूंगी और फिर इन्हें एक से दो दिन धूप में दिखाऊंगी। तो यहाँ पर ये देखिए पूरे एक दिन बाद निमोना बिल्कुल अच्छे से सूख चुका है, आप देख सकते हैं। और अब आप इसे किसी भी एयर टाइट कंटेनर में भरकर पूरे साल भर के लिए स्टोर करके रख सकते हैं। और जब मटर का सीज़न नहीं है, बारिश के टाइम पे, गर्मी के टाइम पर, जब भी आपका निमोना बनाने का मन करे, इसे निकालें और इसे भिगो दें। जैसे आप पोहा भिगोते हैं उसी तरीके से इसे भिगोना है, मतलब पानी डालकर सारा पानी इसका ड्रेन कर देना है। उसके बाद इसे आधे घंटे के लिए रख दें। उसके बाद इसे पीस कर जैसे आप निमोना बनाते हैं उसी तरीके से निमोना बना लें। और अगर आपको निमोना बनाना नहीं आता है तो उसकी रेसिपी भी मेरे चैनल पे है, मैं लिंक उसका डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगी, आप वहां से उसे चेकआउट कर सकते हैं। और यकीन मानिए ये निमोना बिल्कुल भी एक साल तक नहीं खराब होता है। तो आप इसे भरकर किसी भी एयर टाइट कंटेनर में रख दें, पूरे साल इंजॉय करें।
और पूरे।
तो अगर आप लोगों को मेरी रेसिपीज पसंद आती हैं तो प्लीज़ इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलती हूँ अपने नेक्स्ट वीडियो में एक अच्छी सी रेसिपी के साथ। Bye bye.